स्वागत है आपका India ki Baat में। मैं Abhisar Sharma और मेरे साथ आज हैं भाषा और प्रज्ञा। और आज आपके सामने तीन मुद्दे होंगे, तीन ज्वलंत मुद्दे। Ram Mandir पर सियासत, चार शंकराचार्य कर रहे हैं Ram Mandir के उद्घाटन का बहिष्कार। साथ ही Congress और समाजवादी पार्टी ने भी कह दिया है कि नहीं जाएंगे हम। मुद्दा नंबर दो, क्या BilkisBano को आखिरी इंसाफ मिल गया है? सामने आ रहा है महिला सम्मान को लेकर BJP का चाल, चरित्र और चेहरा। और मुद्दा नंबर तीन जो आपके सामने हम लेकर आ रहे हैं कि Maldives को लेकर भारत के लिए एक नया कूटनीतिक संकट, इसकी हम चर्चा करेंगे, मगर हम शुरुआत यहां पर करने जा रहे हैं Ram Mandir पर जो चल रही है सियासत। यह बात तय हो गई है कि 22 जनवरी को जब Ram Mandir का उद्घाटन होगा तो उसका मकसद, सबसे बड़ा मकसद सिर्फ प्रधानमंत्री Narendra Modi का महिमा मंडन, विपक्ष को लगातार गाली देना और भाजपा के लिए वोट बटोरने का एक और मौका। मगर दूसरी तरफ चार शंकराचार्य ने इस मौके का बहिष्कार किया है, मीडिया उसकी चर्चा नहीं कर रहा है। Congress और समाजवादी पार्टी भी कह रही कि हम नहीं जाएंगे क्योंकि ये एक राजनीतिक मंच बनकर रह गया है। एक ज्वलंत मुद्दा क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे हम भाषा के साथ।
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है कि चाहे शंकराचार्य हो या Congress और समाजवादी पार्टी का स्टैंड, दोनों ने ही बहुत बोल्ड और डेयरिंग स्टैंड लिया है और दोनों ही पक्ष, एक तरफ धर्म और एक तरफ विपक्ष की राजनीति, इन्होंने तकरीबन ये ऐलान कर दिया है कि यह चुनावी प्रोपेगेंडा है। जिस तरह से अर्धनिर्मित मंदिर में यह सारा का सारा हंगामा खड़ा किया जा रहा है, यह धर्म अनुरूप नहीं और ये राजनीति अनुरूप नहीं, तो डेयरिंग और बोल्ड स्टेप है जिसका असर पड़ना चाहिए। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर सबसे हास्यास्पद है जिस तरह से गोदी मीडिया इसे कवर कर रहा है। चार शंकराचार्य धर्म का मुद्दा उठा रहे हैं, मगर उनकी वाणी को पूरी तरह से जो है बॉयकॉट कर दिया है, ब्लैकआउट कर दिया गया है। क्या वो भी धर्म विरोधी हैं? क्या वो भी हिंदू विरोधी हैं? मगर इनका फोकस साफ है, विपक्ष को गाली दो और मोदी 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 करते रहो। प्रज्ञा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, मेरा मानना है कि राम भक्तों का, भगवान में आस्था रखने वालों का भी विभाजन हो गया है और ये कहते कहते हुआ है कि सब भगवा ध्वज के नीचे एक छोर पर हैं।
भाषा, कितनी अजीबोगरीब बात है यहां पर कि भाई वो चार शंकराचार्य एक बहुत वाजिब मुद्दा उठा रहे हैं। अधूरा मंदिर, मुश्किल से 30 से 40% उसका निर्माण हुआ है, अधूरा मंदिर, और वो मुद्दा उठा रहे हैं वहां पर। आप उस पर बहस करना बहुत दूर की बात है, आपने उन्हें टोटली ब्लैकआउट उनका कर दिया है। और वही मुद्दा जब Congress उठा रही है तो उसे धर्म विरोधी बताया जा रहा है।
तो क्या इस गोदी मीडिया की निगाह में हमारे शंकराचार्य भी धर्म विरोधी हैं?
देखिए, नहीं देखिए, अब इतनी बड़ी पावर तो गोदी मीडिया के पास नहीं आई है अभी तक, पता नहीं 24 के बाद क्या आलम होगा कि वो सीधे सीधे कह सकें कि ये शंकराचार्य भी दरअसल एंटी हिंदू हैं या एंटी मोदी हैं।
हम्म।
क्योंकि यहाँ देखिए जो शंकराचार्यों ने स्टैंड लिया है, जिसमें दो ने पब्लिकली बोला है, बहुत साफ उन्होंने अपना एजेंडा किया है। उन्होंने कहा ऐसी हड़बड़ाहट क्या थी, आप मंदिर पूरा बनने देते, उसके बाद आयोजन होता, क्योंकि कोई प्रेसिडेंस नहीं है कि आधे मंदिर में इस तरह से मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा हो।
हम्म।
और दूसरी तरफ आप देखिए कि आ, सबसे आसान है आ, Congress और RahulGandhi को एंटी हिंदू, एंटी नेशन तक कह देना, जिसका एक बहुत बड़ा माइलेज इनके पास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे लगता है शंकराचार्यों के बाद जिस तरह से Congress और समाजवादी पार्टी ने स्टैंड लिया है, उससे एक मैसेज आएगा। बहुत बड़ा जोखिम है अभी सर, क्योंकि हम सब जानते हैं कि विपक्ष की क्या हालत है और ये जो महान गोदी मीडिया है ये किस तरह से बैटिंग करता है।
हम्म। हम्म।
इस विपक्ष को ही और ज्यादा डीह्यूमनाइज, उसको और ज्यादा बुरा चेहरा दिखाने के लिए इतना बड़ा जोखिम ठीक 2024 से पहले उठाना।
आपको नहीं लगता भाषा यहाँ पर कि Congress ने और समाजवादी पार्टी ने एक बहुत जोखिम भरा कदम उठाया है?
जी।
क्या आपको लगता है कि पार्टी के नेताओं को कम से कम 22 ना सही 23 तारीख को जाकर Ram Mandir में जाना चाहिए? अगर कोई प्रवेश ना भी करने दे, कम से कम Ayodhya पहुँचे, शो ऑफ स्ट्रेंथ दिखाएँ, ये बताएँ, क्योंकि देखिए प्रोपेगेंडा का जवाब तो आपको एक्शन से लेना पड़ेगा ना, जो आपको जमीन पर दिखाई दे, वो क्या एक्शन लेना चाहिए इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज के लिए?
जी। जी। क्योंकि देखिए मुझे लगता है ये दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने और खासतौर से Congress ने जो बयान जारी किया वो बहुत पॉलिटिकली मैच्योर जवाब है।
हम्म।
उन्होंने बिल्कुल साफ कहा कि करोड़ों भारतीयों के आराध्य हैं राम, और इससे किसी को मुझे लगता है यहाँ पे कोई विवाद का मसला ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने सिर्फ और सिर्फ 22 तारीख वाले आयोजन पर सवाल उठाया है और निश्चित तौर पर, क्योंकि इसके बाद वे कभी भी जाने के लिए आजाद हैं, कभी भी जा सकते हैं, उनके तमाम और नेता जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है आप जो कह रहे हैं, अगर Congress के नेता सुन रहे हैं तो अगर उनके दिमाग में ना भी आया है तो उनको ये इंप्लीमेंट करना चाहिए।
नहीं बिल्कुल, मुझे ऐसा लगता है ये ये जो हाँ हम्म।
लेकिन तब भी, लेकिन तब भी अभिसार, मैं ये सौ फीसदी आपके इस प्लेटफॉर्म से कह सकती हूँ, न्यूज़ क्लिक के प्लेटफॉर्म से, सब कुछ कर भी लेंगे तो भी जो गोदी मीडिया द ग्रेट है वो यही बताएगा कि RahulGandhi, सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे यह सब दरअसल एंटी हिंदू खेमे के हैं।
हम्म। गोदी मीडिया को तो प्रज्ञा इस कदर हास्यास्पद खेल चल रहा है। आपने, आप लगातार गाली दे रहे हैं। मैंने मुकेश अंबानी के न्यूज चैनल में देखा, उनका जो पत्रकार है वो कह रहा था क्या आप मस्जिद के उद्घाटन में जाएँगे, मंदिर के उद्घाटन में? देखिए खेल किस तरह से खेला जा रहा है।
जी जी।
मंदिर बना मस्जिद जा रहा है, जो मस्जिद अभी वजूद में ही नहीं है, उसकी कोई बात ही नहीं कर रहा है, उसकी बात।
जी।
मगर दूसरी तरफ चार शंकराचार्य वो मुद्दे उठा रहे हैं और बहुत ही सलीके से उठा रहे हैं। देखिए, आपका धर्म, धार्मिक अनुष्ठान में विश्वास ना हो एक अलग मुद्दा है, मगर धर्म के लिहाज से वो मुद्दे उठा रहे हैं कि भाई आपने राम भक्तों को बांट दिया, जिसका जिक्र आपने अपने पंच में किया।
जी।
दूसरी तरफ एक आधा अधूरा मंदिर, उसकी प्राण प्रतिष्ठा, इसको लेकर हमारे हमारे पुराणों में, हमारे शास्त्रों में इसका बाकायदा जिक्र है। गोदी मीडिया उसकी चर्चा बिल्कुल नहीं कर रहा है।
जी, तरह तरह की चीजें हैं जो धार्मिक स्तर पे की जाती हैं, जिनको तोड़ा मरोड़ा जा रहा है। इस बार सरकार ने जिस तरह से उद्घाटन के लिए पूरी तैयारी करी है, सरकारी खर्चा भी हो रहा है इसमें, तो ये हमने पहले भी इस पे चर्चा की अभिसार कि क्या एक जब मस्जिद तैयार होगी तो क्या सरकार इसका आधा भी अटेंशन उसको देगी, आधा भी ध्यान उस पर दिया जाएगा? इसलिए नहीं, इसलिए नहीं कि हमने हिंदुओं के लिए भी किया, मुसलमानों के लिए भी किया, सेक्युलरिज्म के किसी बात को लेके, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है जिसके पालन करते करते आज 1991 से देश यहाँ आ गया है। तो ये सारे सवाल, इनका जवाब कौन देगा? ये विपक्ष को अगर जाना है किसी इंडिविजुअल नेता को मंदिर पे तो जाए ना जाए, इसमें Congress पार्टी ने कुछ नहीं कहा है। लेकिन जो सरकार से सवाल उनको पूछने चाहिए, क्या वो सवाल पूछते रहेंगे?
हम्म, हम्म।
ये ये विपक्ष का भी काम है ना कि वो एक नैरेटिव तैयार करे जिसको मीडिया पकड़े।
मुझे ऐसा लगता है विपक्ष से कहीं ज्यादा इस मुद्दे पर वाजिब जो सवाल हैं वो कुछ शंकराचार्य उठा रहे हैं। मसलन अगर आप अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती को देखें, वो इस बात को लेकर नाराज हैं कि किस तरह से श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के जो महासचिव हैं चंपत राय, वो कह रहे हैं यह आयोजन सिर्फ रामानंद संप्रदाय का है। वो कह रहे हैं मतलब अब आपने राम भक्तों को बांट दिया। और सबसे बड़ी बात, जब आप चंदा इकट्ठा कर रहे थे तब तो आप ये नहीं कह रहे थे कि आयोजन रामानंद संप्रदाय को लेकर है।
और जि, और जिस संप्रदाय का आप बता रहे हैं उस संप्रदाय के लोग भी नहीं है।
हाँ
उन्होंने
हम्म
जी
कहा कि आप हट जाइए, तमाम लोग हट जाइए और खाली रामानंद संप्रदाय, बहुत सही सी बात है।
हाँ। बहुत वाजिब बात है। क्यों नहीं भाजपा के सांसद इस्तीफा देते? नृपेंद्र मिश्रा वहां क्या कर रहे हैं? ये तमाम मुद्दे होने चाहिए। नृपेंद्र मिश्रा कौन से संप्रदाय के हैं?
जी जी जी।
चंपत राय कहां के हैं?
बल्कि उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया है मिश्रा साहब ने, जिसमें उन्होंने कहा है कि अभी तक you know जो मंदिर के उद्घाटन की जो परंपरागत जो सारी चीजें होंगी, जो प्राण प्रतिष्ठा होगी, उसके जो रिचुअल्स हैं, ऐसे कुछ लोग हैं भारत में जिनका जिनकी धार्मिक आस्था अब उस स्तर पे नहीं पहुंची जो प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं। तो एक तरह से आप कौन से ऑर्डर की बात करें, ना रामानंद ना कोई और, आप बात कर रहे हैं कहीं ना कहीं ब्राह्मणिज्म की ना,
देखिए दरअसल
हाँ।
जो कि गलत है।
नहीं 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 ब्राह्मणिज्म में भी वो अपनी तरह का ब्राह्मणिज्म की बात कर रहे हैं, अपनी तरह के, क्योंकि देखिए यहाँ तो वो राम है जिन जो हाथ पकड़ के मोदी जी उनको अंदर ले जा रहे हैं।
जी जी जी
बिल्कुल।
जी।
यहाँ पे वो राम नहीं है जो करोड़ों लोगों के आराध्य हैं, यहाँ वे राम है जो
हमारे मन में
हाँ
उनको लग रहा है कि उनकी उंगली पकड़ के उनको टेंट से लेकर घर तक बैठाया। तो बड़ा चेहरा और बड़ा जो फोटो भी आपको दिखाई दे रहा है, राम से बड़े चेहरे तो मोदी जी हैं इस पूरे आयोजन में।
देखिए, बॉटम लाइन अगर हम एक पंक्ति में इस सेगमेंट की चर्चा को समाप्त करें तो ये जो सारी बहस है, ये जो सारी कवायद है, उसकी सिर्फ, उसका सिर्फ एक परिणाम है, प्रधानमंत्री Narendra Modi का महिमा मंडन। ना वो जावा, ना वो अडवाणी दिखाई दे वहां पर, ना कोई और मुख्यमंत्री वहां दिखाई दे।
<laughs>
आ, आ, मुख्यमंत्री आदित्यनाथ वहां होंगे, मगर एज एन आफ्टर थॉट वहां पर बुलाए गए हैं वो, ठीक है।
जी हम्म।
इसके अलावा अगर विपक्ष के नेता कोई पहुंच जाए तो उसको एक, एक किस्म का, उसको भी एक निहायत ही डिमीनिंग ढंग से पेश किया जाए। सारी कोशिश वही है भाषा।
मतलब सारे देखिए, ये हिसाब देखिए, लाल कृष्ण आडवाणी को कहा कि आप भाई बुजुर्ग हो गए, आप साइड हो जाइए, लेकिन वहीं पर देवगौड़ा जी को बुलाया गया जो 90 साल के हैं।
हम्म
तो ये जो सारी politics है कि Ram Mandir आंदोलन जो भारत में चला, भारतीय जनता पार्टी इस स्थिति पे जो पहुंची, उसको लाने वाले लोग तो आपने साइड कर दिए, क्योंकि इस पूरे आयोजन में सिर्फ और सिर्फ, जैसा हम सब जान रहे हैं, देख रहे हैं, देश की राजधानी दिल्ली हो या कहीं पर भी, चेहरा सिर्फ एक है अभिसार, वो है प्रधानमंत्री Narendra Modi.
हम्म जी हम्म
वही तारणहार हैं, वही दरअसल Ram Mandir का सारा क्रेडिट अपने कंधों पर ही ले जा रहे हैं।
हम्म
योगी जी को तो बाद में उन्होंने एंट्री दे दी है।
बिल्कुल। दोस्तों, अब हम रुख करेंगे आज के दूसरे अहम मुद्दे का, जो कि बहुत ही जरूरी है। BilkisBano को आखिरकार सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ की एक उम्मीद दिखी। मैं संपूर्ण इंसाफ क्यों नहीं कह रहा हूं दोस्तों? 11 लोग जो कि उसके साथ दुष्कर्म करने के लिए जिम्मेदार थे, उसकी 3 साल की बच्ची का सिर जमीन पर दे मारा था, उसके परिवार के कई सदस्यों को मौत के घाट उतार दिया था, उन 11 लोगों को जब रिहा किया गया था, वो भी तब जब प्रधानमंत्री 15 अगस्त पर महिला सम्मान की बात कर रहे थे, जब उन्हें रिहा किया गया था तो उन्हें माला पहनाई गई थी। सी के राहुल जी याद है आपको, गोधरा के विधायक, वो कह रहे थे कि भाई ब्राह्मण तो बहुत संस्कारी होते हैं और वो ऐसी हरकतें नहीं करते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये वापस 11 लोग जो हैं जेल जाएंगे। ये मामला कहीं ना कहीं बता रहा है भाजपा का चाल चरित्र चेहरा भी। क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएं प्रज्ञा।
अभिसार, मेरा मानना है कि अभी भी BilkisBano के भविष्य में एक अनसर्टेनिटी है, एक अनिश्चितता है, जो कि बहुत अजीबोगरीब चीज है, क्योंकि उन्हें Justice भी मिला है। तो ये सवाल पैदा होता है कि एक महिला को बार-बार एक ही केस में कितनी बार न्याय की गुहार लगानी पड़ेगी।
भाषा, क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
अभिसार बिल्किस सबसे बड़ा चेहरा है जो याद दिलाती हैं कि 2002 में जब मोदी जी मुख्यमंत्री थे तब कितना बड़ा अन्याय हुआ था और उस अन्याय के खिलाफ लड़ने का 22 साल का जो पूरा का पूरा लेखा जोखा है वह आज की तारीख में बता रहा है कि Gujarat का तथाकथित विकास मॉडल बलात्कारियों और हत्यारों के पक्ष में खड़ा है। अमृत काल में 11 लोगों को छूट देना और जिसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा यह फ्रॉड है, दरअसल यह फ्रॉड तमाम भारतीय महिलाओं के साथ किया गया फ्रॉड है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
बिल्किस कह रही हैं कि वो अब जाकर सांस ले सकती हैं, मगर मैं उनसे कहना चाहूँगा नहीं मेरी बहन, अभी तुम्हारी लड़ाई बहुत लंबी है, क्योंकि अब भी भाजपा जो है वो उन 11 लोगों को राहत देने की कोशिश कर सकती है। महाराष्ट्र सरकार के पास विकल्प है उन्हें माफ किए जाने का, हालाँकि वो 11 लोग कहां हैं, उनमें से 9 लोग गायब हैं। ये तमाम मुद्दे हैं जो बता रही है कि जब महिला सम्मान की बात आती है तो भाजपा के दोहरे मापदंड साफ तौर पर दिखाई देते हैं और वो अक्सर पीड़ित के खिलाफ दिखाई देता है। इतिहास इस बात की गवाह है। आ, भाषा, आ, मैंने देखा कि जब ये मामला सामने उभर कर आया था, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, आप कितने मुद्दे इसमें उठा सकते थे महिला सम्मान को लेकर। मुझे सबसे शॉकिंग लगा उस मुद्दे पर एक चुप्पी थी प्राइम टाइम में, उसकी किसी ने चर्चा तक नहीं की।
जी,
आपके पास एक औरत है जिसके साथ जो ज्यादती, जो टॉर्चर हुआ है वो अनइमेजिनेबल है, उसकी आप और हम कल्पना नहीं कर सकते। सिहरन पैदा होती है जो उसके साथ हुआ था। एक तरफ वो, दूसरी तरफ जब इंसाफ हुआ या होता हुआ दिखाई दे रहा है, तब भी आपको कुछ सवाल उठाने चाहिए थे ना, मगर और उसका जिक्र तक नहीं कहीं पर।
जो बहुत जो बहुत बुनियादी सवाल। देखिए, अब आप एडिटोरियल तक नहीं लिखे गए, प्राइम टाइम तो छोड़िए, एडिटोरियल कितने अखबारों ने लिखे ये भी हमें देखना बहुत जरूरी रहेगा। और मुझे लगता है अभिसार, क्योंकि ऑब्जर्वेशन में ही सही सुप्रीम कोर्ट ने सीधे सीधे कहा कि यह फ्रॉड है और यह भी कहा कि ऐसा लगता है कि Gujarat सरकार बलात्कारियों और हत्यारों के साथ मिली भगत है उनकी।
हम्म हम्म बहुत स्ट्रांग शब्द है।
बहुत स्ट्रांग शब्द है। आप कल्पना कीजिए कि किसी और राज्य के ऊपर होता तो क्या कोहराम मचा होता।
हाँ। हम्म
लेकिन बहुत डेलिबरेट है क्योंकि बिल्किस ऐसा चेहरा है जिनको ना तो मोदी जी देखना चाहते हैं, क्योंकि याद आती है 2002 की, और जब मोदी जी नहीं देखना चाहते हैं तो उनके चहेते जो तमाम एंकर्स हैं, जिसमें महिला एंकर्स भी, बहुत दुख की बात है कि वो लोग तमाम लोग जरा जरा सी बातों पे आंसू बहाते हैं, यहां पर वे लगातार चुप हैं क्योंकि बिल्किस सिर्फ लड़ाई नहीं, वो हौसला भी है।
हम्म हम्म
वो बताती है कि इंडियन वुमेन में, भारतीय महिला में कितना रेजिस्टेंस है, इंसाफ के बिना कुछ चाहेगी नहीं। और देखिए अंकिता भंडारी, उनकी मां ने नाम ले लिया कि किस तरह से RSS का एक नेता और BJP का जो महामंत्री है वो शामिल था उनकी बेटी के सारे के सारे साथ जो हुआ।
हम्म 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 हम्म।
तो ये एक सीरीज़ बहुत लंबी है, लेकिन विनेश फोगात ने जो महिला पहलवान है, उन्होंने जो बयान दिया, देखिए वो भी मीडिया में नहीं आया, उन्होंने कहा बिल्किस से हमें हौसला मिलता है, हम आपके साथ हैं। यानी तमाम महिलाएँ, अब पिछले दस सालों में ऐसी महिलाओं की संख्या बहुत ज़्यादा है। हाथरस की बेटी आज भी इंतज़ार कर रही है।
बिल्कुल, हम देख रहे हैं कि नाइंसाफी, बिल्कुल नाइंसाफी है। देखिए, माफीनामा तो बहुत दूर की बात है प्रज्ञा, भाजपा को ज़ाहिर सी बात है उसका एक इतिहास रहा है महिला सम्मान को लेकर, और आपको पूरे दस साल खंगालने की ज़रूरत नहीं, पिछले दो साल खंगालिए आप, आपको इतनी
आराम से।
जी।
घटनाक्रम मिलेगी जिसमें खुलेआम महिला सम्मान को लेकर मज़ाक बनाया गया है। तो स्वाभाविक सी बात है यहाँ पर प्रज्ञा कि ये एक ऐसा मुद्दा है जो भाजपा पूरी तरह से कटघरे में है।
अभिसार, हमको सोचना चाहिए, देश की जनता को सोचना चाहिए कि क्या महिलाओं का इस्तेमाल हो रहा है politics के लिए।
हम्म,
जब उनको Gujarat के इलेक्शन से पहले छोड़ा गया, उनको एमनेस्टी एक तरह से दी गई, तो क्या उसका कुछ फ़ायदा हुआ भाजपा को?
हम्म।
और जी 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 तो
बिल्कुल हुआ, छप्पर फाड़ जीत मिली ना Gujarat में। मुझे तो ऐसा लगता है प्रज्ञा कि ये करारा तमाचा सभ्य समाज पर है। अगर भाजपा को यह लगता है कि इस तरह से बलात्कारियों का साथ देकर, हत्यारों का साथ देकर उसे फ़ायदा मिल रहा है, और जनता ये नहीं समझ रही है, मुद्दा ये नहीं कि बिल्किस जो है वो मुसलमान है, अंकिता भंडारी का ज़िक्र किया ना, और सबसे बड़ी बात यही मीडिया मेवाराम जैन का मुद्दा उठाती है जिसको लेकर जो है, और वो उठना भी चाहिए, it was a shocking case from Rajasthan, मगर आपके सामने बिल्किस जैसा मुद्दा है, उस पर आप खामोशी अख्तियार कर लेते हैं।
जी। जी। जी, क्योंकि Justice जो होता है वो फाइनल भी होना चाहिए। Justice की सीढ़ी आप हमेशा चढ़ते ही रहेंगे और सांप सीढ़ी का एक खेल बन जाएगा, ये भी सही नहीं है। भाई आपने एक ऐसा रूलिंग देना चाहिए, मान लीजिए कि जो Gujarat सरकार को कहा गया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जाइए Gujarat सरकार के पास जाइए, वो डिसाइड करेंगे कि इनको माफी मिले या ना मिले।
हम्म
तो भाई सेंट्रल गवर्नमेंट और Gujarat सरकार ये तय नहीं कर पाई क्या कि ये लीगल है कि इलीगल?
हम्म
अब महाराष्ट्र सरकार इसमें अंदर आ गई एक तरह से। तो मतलब Justice एक जगह पे आके रुकना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे कि सुप्रीम कोर्ट सही करे, गलत करे, हमारे मतलब का करे या ना करे, पर कहीं ना कहीं पे ये रुकना चाहिए ताकि एक महिला बार बार हमेशा लड़ती ना रहे एक ही चीज पे, वो बहुत दुख दुख दे है।
हम्म। भा, भाषा, क्या क्या ये वाकई जिस उम्मीद के साथ जो बयान आया है बिल्किस का कि अब मैं सांस ले सकती हूँ,
जी जी।
जी।
मैं उसे बहुत ही ज्यादा, जैसे कहते हैं ना, स्केप्टिसिज्म के साथ देख रहा हूं। मैं कुछ बहुत ज्यादा आशावादी नहीं उनके उस बयान को लेकर, क्योंकि हमारे सामने एक ऐसी सरकार है जो बहुत बेहूदगी से, आपको याद है शैलाश शैलेश भाई भट्ट, उन ग्यारह में से एक एक व्यक्ति है, उसे सम्मानित भाजपा के दाहोद सांसद ने किया, लीमखेड़ा के विधायक वहाँ मौजूद थे।
जी। जी। वही लिमखेड़ा जहाँ पे ये गैंगरेप और हत्याएँ हुई, वही लिमखेड़ा।
बिल्कुल, और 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 आप आपको याद होगा नरोडा पाटिया के जो एक अक्यूज थे, उसकी बेटी को टिकट दिया गया।
जी।
भाजपा यहाँ पर दंगाइयों को सम्मानित करने को लेकर राजनीति मानती है।
तो क्या वाकई ऐसे में एक बिल्किस की भी उम्मीद की जा सकती है?
और देखिए और देखिए मुझे लगता है देखिए एक चीज मुझे लगता है कि जिस तरह से 11 लोगों को छोड़ा गया और वह भी आजादी के अमृत महोत्सव वाले दिन छोड़ा गया, 15 अगस्त था, हमें नहीं भूलना चाहिए।
हम्म
तो एक मैसेज बहुत क्लियर दिया गया कि जो बलात्कारी हैं, जो हत्यारे हैं, वो अगर आ, उनके बारे में जो BJP की सोच है वो बहुत क्लियर है। और ये सिर्फ इन 11 के साथ नहीं, राम रहीम के साथ भी है। वो एक रेपिस्ट है, हत्यारा है, कन्विक्टेड है। लेकिन आप देखिए जैसे ही Gujarat में या हरियाणा में चुनाव होते हैं, राजस्थान में चुनाव होते हैं, वो पैरोल पे रिहाई नहीं होते, सारे लोग वहां जाके उनके चरण वंदना करते हैं, वोट के लिए करते हैं।
परोल पर रिहा हो जाते हैं। हम्म हम्म।
यानी एक मैसेज बहुत क्लियर है कि भाजपा का जो चाल चरित्र और चेहरा है उसमें बलात्कार और हत्या दोनों से उनको कोई गुरेज नहीं है, इनको करने वालों से कोई गुरेज नहीं है, उनको प्रमोशन मिलता है।
और सबसे बड़ी बात भाषा, आप जानते हैं महिला सम्मान को लेकर सबसे ज्यादा राजनीति अगर किसी ने की है तो वो भाजपा ने की है। बहुत हुआ नारी का अपमान, अब की बार मोदी सरकार, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, किनसे बचाओ वो भी हमें दिखाई दे रहा है।
जी। हम्म।
आजाद भारत के इतिहास में महिला सम्मान को लेकर एक राजनीतिक हथियार किसी ने नहीं बनाया, मगर सबसे ज्यादा महिला सम्मान के लिए अगर कोई घातक रहा है तो वो भाजपा की राजनीति, कम से कम ये तथ्य बता रहे हैं।
और और कम से कम जिस तरह का साइलेंस है, मैं तो सोच रही थी कि स्मृति ईरानी जी क्या पता कुछ बोल दें यहाँ पर, लेकिन निश्चित तौर पे हम जानते हैं कि नहीं बोलेंगे। लेकिन दिक्कत यहाँ पर यह है कि इतना बड़ा फैसला जिसमें Gujarat सरकार उसकी भूमिका कटघरे में है, और आप ये भी ना भूलिए कि इसमें यह भी बात है कि गृह मंत्रालय से जो परमिशन मिली वो भी फ्रॉड के आधार पर है।
हम्म
लेकिन आप देखिए कोई पब्लिक परसेप्शन आउटरीच, क्योंकि निर्भया पर हमने देखा था, हम सब जर्नलिज्म में उस समय भी थे, किस तरह से एक कैंपेन चला था, किस तरह से लोगों तक पहुंचने का काम किया था, लेकिन बिल्किस पर चुप्पी है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। और और मेरे ख्याल से हमें सलाम करना पड़ेगा प्रोफेसर रूपरेखा वर्मा जैसी प्रोफेसर्स का, जिनकी कोशिशों के चलते बिल्किस को ये इंसाफ मिला।
जी।
शोभा गुप्ता जो वकील थी, या फिर रेवती लॉल पत्रकार,
सुभाषिनी अली।
सुभाषिनी अली,
सुभाषिनी अली, उनकी मैं बात करने ही वाला था, महुआ मोइत्रा ने भी जो कोशिश की, मेरे ख्याल से सलाम इन महिलाओं को भी, क्योंकि अगर ये ना होती तो बिल्किस को ये जो आंशिक उम्मीद, मैं आंशिक बार बार कह रहा हूं क्योंकि मुझे लगता है अभी रास्ता और लंबा है, तो इन चार महिलाओं को, पांच महिलाओं का हमें सलाम करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी।
निश्चित तौर पर बिल्किस का जो हौसला है और जो लड़ाई है वो तो मुझे लगता है एक बिल्कुल प्रतीक है आगे।
हम्म हम्म बिल्कुल।
बिल्कुल, इसका, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये सो कॉल्ड ऑपोजिशन की महिलाएं महिलाएं बन के आगे बनी, उन्होंने जितनी उनके पास ताकत थी छोटी बड़ी, बिल्कुल उसके, उसकी आवाज बुलंद करी, उसको हौसला दिया।
हम्म हम्म
और शायद आप सही कह रहे हो अभिसार, उनको फिर इस हौसले की जरूरत पड़ सकती है।
हम्म। मैं इतना ही कहना चाहूंगा, ये क्या महज इत्तेफाक है कि जब हमारी महिला पहलवान संघर्ष करती हैं, और ये ना भूलें दिल्ली पुलिस की चार्जशीट में है कि बृजभूषण ने उनके साथ क्या-क्या किया। आज तक बृजभूषण जो है वो छाती चौड़ी करके घूमता है, कोई कार्रवाई नहीं। याद कीजिए जम्मू में 8 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म और फिर उसकी हत्या कर दी जाती है मंदिर के अंदर।
और जो दुष्कर्म को अंजाम देने वाले लोग थे उनके पक्ष में दो भाजपा के मंत्री रैली निकालते हैं। हाथरस रातों रात बिटिया का शव पेट्रोल छिड़क कर जला दिया जाता है। ये ढेरों मिसाल हैं। राम रहीम को परोल, ये इत्तेफाक थोड़ा ना हो सकता है। और ये ना सोचें कि हर मामले में पीड़ित मुसलमान है इसलिए ऐसा किया जा रहा है। नहीं, अगर अत्याचारी भाजपा से हो तो ये मायने नहीं रखता कि पीड़ित कहां का है। आपको नतमस्तक होना पड़ेगा इस विचारधारा के सामने, तभी आपको इंसाफ मिलेगा और तभी शायद ना मिले। अब हम रुख करना चाहेंगे अपने तीसरे मुद्दे का, और वो है भारत और Maldives में कूटनीतिक संकट। प्रधानमंत्री Narendra Modi लक्षद्वीप जाते हैं, कुछ फोटोज खिंचवाते हैं और उसके ऊपर आपको याद होगा कि किस तरह से Maldives की एक मंत्री अभद्र टिप्पणी करती हैं जिसकी कड़े शब्दों में आलोचना की जानी चाहिए। तीन मंत्रियों को पद से हटा भी दिया जाता है, यानी कि भारत की तरफ से जो एक प्रतिक्रिया थी उसके चलते ही हुआ। मगर उसके बाद जिस तरह से मामले को बढ़ाया गया, बुकिंग्स कैंसिल की गई, तमाम बॉलीवुड के जो लोग थे वो सामने आ गए, ट्वीट करने लग गए। ये बात अलग है कि जब वो लक्षद्वीप के समर्थन में कह रहे थे तो तस्वीरें जो थी वो Maldives की इस्तेमाल की जा रही थी। ये जो पूरा मामला था वो बहुत ही इमेच्योरली क्या हैंडल किया गया। क्या इस मुद्दे का पंच बताएं भाषा।
अभिसार, पागलपन की इंतहा है कि आप किसे दुश्मन मान रहे हैं, क्यों मान रहे हैं और किस तरह से बायकॉट Maldives से लेकर बायकॉट मेक माई ट्रिप तक जो पूरा का पूरा पागलपन सोशल मीडिया पे चला और जिसमें तमाम नामी गिरामी लोग, तमाम एंकर्स सर्जिकल स्ट्राइक से टूरिज्म स्ट्राइक तक की बेहुदा बात कर रहे थे। इससे लगता है कि जो विवेक है उसे साइड करके एक नॉन इशू को इशू बनाना ताकि इंपॉर्टेंट इशू गायब हो जाएं, सिर्फ और सिर्फ पागलपन और पागलपन पागलपन। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह था कि जो इसमें टूल किट जारी हुआ था वो भारत के राष्ट्र हितों के खिलाफ था। आप बॉलीवुड के तमाम सितारों को ले आते हैं, ये बात अलग है कि वो आधी अधूरी तैयारी के साथ उतरते हैं। वो लक्षद्वीप के समर्थन में तो कहते हैं, मगर तस्वीरें इस्तेमाल होती हैं Maldives की। दूसरी तरफ मैं नहीं भूला हूं कि India टुडे की एक रिपोर्टर जो है वो पहुंची थी, वहां से रिपोर्टिंग कर रही थी। पूरा जो दो रुपल्ली ट्रोल, ट्रोल तंत्र है वो उस पर हमला बोलना शुरू कर देता है। यानी कि ये भारत की साख को क्या, क्या बना रहे हैं? What are they presenting India as? Pragya, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, भारत को क्या फायदा क्या नुकसान ये वक्त बताएगा, लेकिन क्या डिप्लोमेसी जो है, कूटनीति सरकार कर रही है या Twitter पे कुछ ट्रोल कर रहे हैं, ये एक सवाल बहुत बड़ा हमारे सामने अब फिर से खड़ा हो गया है।
अ, कूटनीति का तकाजा होता है भाषा कि आप जब एक साल 2023 में जी रहे हैं, जहाँ दुनिया हर गुजरते वक्त के साथ उसमें ध्रुवीकरण हो रहा है, पोलराइजेशन बढ़ रहा है, तो आपको अपने स्ट्रैटेजिक पार्टनर्स बढ़ाने होते हैं, दोस्तों की जरूरत होती है।
दोस्तों की जरूरत है।
आप क्या कर रहे हैं? देखिए, नेपाल, लंका, भूटान, पाकिस्तान तो पहले से ही है, और अब बिल्कुल श्रीलंका की बात मैंने की है, उसके अलावा अब Maldives, ये हर देश आज की तारीख में चीन का दबदबा इन तमाम देशों में बढ़ता दिखाई दे रहा है।
श्रीलंका।
अरे ये कैसी कूटनीतिक सोच है? किसने एस, एस जयशंकर को विदेश मंत्री बनाया हुआ है कि आप अपने पड़ोसियों को नाराज करें, बेतुके मुद्दे को बवाल बनाएं और अपने संबंध खराब करें ताकि वो चीन की गोद में जाके बैठ जाएं।
और सबसे बात जो जरूरी बात है कि हम जब बात कर रहे हैं वसुधैव कुटुंबकम की, हम बात कर रहे हैं कि हम ग्लोबल लीडर हैं, हम ही देश को और दुनिया को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं, उसमें इतनी छोटी-छोटी मुद्दों को इस तरह से बढ़ाना। और मेरा कहना है अभिसार, Maldives कहाँ और भारत कहाँ, मतलब कोई कंपैरिजन है।
बिल्कुल।
6 लाख लोगों की आबादी है वहां पर Maldives की, उसकी आप जीडीपी देखिए, भारत की जीडीपी देखिए, उसका एरिया देखिए, भारत का एरिया देखिए, कोई कंपैरिजन?
हम्म हम्म
अरे सोच के तो वार करो भाई, किस पे वार कर रहे हो तुम और किसको प्रमोट कर रहे हो?
हम्म हम्म
अगर सारे भारतीय लक्षद्वीप ही चले जाएंगे तो लक्षद्वीप बेचारे का क्या होगा?
हम्म
उसको थोड़ा सुरक्षित सुंदर बने रहने दो, क्योंकि वहां पर इस तरह का पागलपन नहीं है।
हम्म
और आप कम से कम बात करते समय इंटरनेशनल रिलेशंस में हम भी सोचते हैं ना कि किससे हम कैसे डील करेंगे, किसका क्या कद होगा, लेकिन यहां तो ट्रोल आर्मी और द ग्रेट एंकर्स की जो टीम है, बायकॉट टूरिज्म, मतलब बायकॉट Maldives के साथ साथ उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक से इसकी तुलना की कि टूरिज्म स्ट्राइक किया मोदी जी ने।
हाँ। हम्म हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि मोदी जी हैं तो ये सारी चीजें बहुत ज्यादा मुमकिन है कि अब यही लोग डिप्लोमेसी भी चलाएंगे और यही लोग टूरिज्म भी चलाएंगे।
नहीं देखिए, इससे मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं बार बार कह रहा हूं, उस मंत्री ने जो कहा वो वाहियात था और उसकी आलोचना भी की जानी चाहिए, उन्हें पद से हटा दिया गया।
जी। जी।
कूटनीति में आप हर जगह सर्जिकल स्ट्राइक थोड़ा ना करते हैं। और सबसे बड़ी बात, एक देश को, खासकर इस देश का जो इतिहास रहा है, आपको बड़ा दिल दिखाना चाहिए। आप इस तरह की हरकतें करते हुए, और खासकर जिस तरह से बॉलीवुड एक रट्टू तोते की तरह नाच रहा था, आप एक इनसिक्योर देश की तरह दिखाई दे रहे थे। ठीक है?
देखिए देखिए अब अभिसार सारे बहुत सारे धन दौलत वाले लोग Maldives जा चुके हैं, छुट्टियां काट के आ चुके हैं, हमें बोल रहे हैं मत जाइए।
हम्म। अच्छा, मैं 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 वही आप बता रहे हो, अक्षय कुमार, बिल्कुल
अक्षय कुमार जी, अक्षय कुमार जी,
जी जी
अक्षय कुमार एक ही हफ्ते पहले Maldives गए थे और फिर वो बता रहे थे कि साहब Maldives नहीं, मैं तो लक्षद्वीप को बढ़ावा देता।
जी।
कौन सा बॉलीवुड का सितारा India में छुट्टियाँ मनाता है?
जी। जी।
मुझे तो आज तक दिखाई नहीं दिया। मैं तो पिंक विला भी देखता हूँ, बॉलीवुड हंगामे देखता हूँ। ये सब छुट्टियाँ मनाते हैं फॉरेन में।
जी।
कब प्रमोट करते हैं इंडियन टूरिज्म को ये?
बिल्कुल।
जब मोदी जी का टूल किट आ जाता है तब प्रमोट करते हैं, वहीं की फ़ोटो लेकर।
बिल्कुल। हम्म।
अभिसार एक और चीज है, मैं Twitter पे काफी कम समय बिताती हूँ, लेकिन जब ये मालदीव वाला हुआ तो मैंने थोड़ा सोचा कि देखती हूँ भाई ये तो Twitter पे ही हो रहा है सारा कुछ डिप्लोमेसी।
हम्म
तो जो मालदीव के आम जनता है, वहाँ के जो टूरिज्म प्रमोटर्स हैं और जो आम जनता है और उनके काफी सारे नेता, वो सब भारत का पक्ष ले रहे थे।
हम्म।
तो जो Twitter आर्मी थी उसको भी कहीं ना कहीं सोचना चाहिए था ना कि हम अपनी तमीज ना खो दें, क्योंकि मालदीव के कुछ लोगों ने, नेताओं ने बदतमीजी करी है।
हाँ।
आखिरकार भारत सरकार पे भी ये कहीं ना कहीं दायित्व आता है ना कि वो लोगों से कहें कि भाई शांत रहो, हम देख रहे हैं, हमारा कोई नुकसान हम देश का होने नहीं देंगे।
हम्म हम्म। नहीं, उससे महिमा मंडन हो रहा है ना प्रधानमंत्री का।
प्रधानमंत्री लगातार आप दिखा रहे हैं, लाइफ जैकेट पहने हुए समंदर में डुबकी खाते हुए।
हाँ और और प्रधानमंत्री बिल्कुल, और नहीं नहीं, और मुझे लगता है it boils down to one thing Bhasha, कि भारतीय जनता पार्टी जो है ना, वो एक विक्टिमहुड, एक पीड़ित कॉम्प्लेक्स में जीती है।
जी।
यानी कि हमें गालियाँ पड़ रही हैं, दस साल हो गए नहीं साहब, हमें गालियाँ पड़ रही हैं, हमें तीन तीन किलो गालियाँ रोज पड़ती हैं। It boils down to that कि आपको हर बार एक विक्टिमहुड कॉम्प्लेक्स खेलना है, पीड़ित खेलना है, जबकि आप सत्ता में हैं।
और इसी के साथ, नहीं नहीं, और इसी के साथ आपको हर समय एक दुश्मन चाहिए।
हम्म।
तो सवाल है कि इसमें भी उन्होंने एक दुश्मन तलाश लिया और वह दुश्मन ऐसा था अभिसार जो बेचारा इतना छोटा सा है, जरा सा दिखाई देता है Maldives, और उसमें आपको बहुत आसान रास्ता मिल गया कि बिल्किस पे फैसला आ रहा है, तब भी हम Twitter पे ट्रेंड चलाएँगे, एक्स पे ट्रेंड चलाएँगे, बायकॉट मालदीव, और इसी बहाने आप तमाम और बिजनेस इंटरेस्ट, मुझे तो लगा बेचारा मेक माई ट्रिप क्यों बायकॉट हुआ, कहाँ से बायकॉट हुआ, तो बाय वह पठान, मुझे याद आया कि आपका शो और हम सब लोगों ने मतलब बायकॉट पठान से लेकर बायकॉट Maldives.
हम्म। हम्म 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 हम्म। एक तो ये बॉयकॉट का प्रज्ञा हाँ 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 हाँ। नहीं नहीं, वही नहीं भाषा, अगले दिन प्रज्ञा बॉयकॉट Maldives हो गया, उसके बाद अगले दिन था बॉयकॉट नेटफ्लिक्स।
जी।
मतलब मैं कह रहा हूँ, हम क्या बना रहे हैं खुद को भाई? आप क्या बना रहे हो खुद को?
देखिए,
बॉयकॉट नेशन बन के रह रहे हो आप।
एक बिल्कुल, एक ना एक दिन वही खाता जो है उसकी बैलेंसिंग करनी पड़ेगी, क्या मिला क्या खोया।
आप कहाँ से कहाँ पहुँच गए हो?
तो तब आप क्या कहिएगा कि हमने खूब लड़ाई करी, ऐसे ही लड़ते रहे, क्या मिला क्या नहीं मिला हमने सोचा ही नहीं। डिप्लोमेसी आखिर दो देशों के बीच के रिश्ते की बात है ना, तो आप सबसे लड़िएगा, ऐसे फालतू में लड़िएगा, जनता ही लड़िएगा, तो आपको कुछ मिला या नहीं इसके लिए कोई रुकेगा नहीं।
हम्म
तो ये सवाल जवाब ना हो।
नहीं, लेकिन प्रज्ञा यहाँ पे तलवार तलवार भांजने की एक ट्रेनिंग हो जाती है अभिसार, मुझे लगता है, और दूसरी तरफ एक नफरत फैलाने का टूल किट हो जाता है कि हम किसी भी मुद्दे को पेश कर देंगे और इस पे लोग उतर जाएँगे बॉलीवुड सितारे, क्योंकि वो तो सब काउंट्स हो रहे हैं ना कि किसने कितने बैटिंग की, कौन कहाँ ज्यादा स्कोर कर पाया।
हम्म हम्म बिल्कुल। हाँ।
तो आप देखिएगा सारे लोग स्कोर करने में आगे बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के किरण रिजिजू करते हैं Maldives की फ़ोटो।
और ये और ये बॉलीवुड के जो सितारे हैं, माफ कीजिएगा कड़े शब्दावली का इस्तेमाल कर रहा हूं, ये लोग इतने बड़े कायर हैं, इनके मुंह से मणिपुर पर कभी कुछ निकलेगा, बिल्किस पर कुछ नहीं निकलेगा।
अच्छा।
महिला पहलवान जब संघर्ष कर रही हैं तो क्रिकेट के सबसे बड़े भगवान, एकमात्र भगवान सचिन तेंदुलकर, उनके मुंह से कुछ नहीं निकलेगा, जो अपने आप में बहुत ज्यादा शर्मनाक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रज्ञा और भाषा इस चर्चा में शरीक होने के लिए। India ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।